अगला प्रश्न शुरू करते हैं। हमारे पास अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या 20। पढ़िए इसको जरा, क्या कह रहा है। सात मीटर ऊंचे भवन के शिखर से एक केबल टॉवर के शिखर का उन्नयन कोण 60 डिग्री है और इसके पाद का अवनमन कोण 45 डिग्री है। मतलब किसके? टॉवर के, जो टॉवर का शिखर है उसका भवन के शिखर से उन्नयन कोण दिया 60 डिग्री। और वहीं यहाँ पे देखो एक चीज घुमा दी, अगर गौर से देखोगे तो। हमने इस प्रकार के प्रश्न तो किए, लेकिन हमेशा लेफ्ट राइट जो मतलब देखो अभी मैं क्या बताना चाह रहा हूँ, अभी हमें टॉवर की ऊंचाई निकालनी है यहाँ पे। पहले तो देखो एक टॉवर ले लेते हैं, मान लीजिए वो ये टॉवर है, ठीक है बेटा, और एक भवन बना लेते हैं दूसरा, मान लीजिए ये हमारा भवन है, ठीक, ये हो गया हमारा भवन। तो अब देखो उसने प्रश्न में बोला है कि भवन के शिखर से टॉवर के शिखर का, भवन के शिखर से टॉवर के शिखर का उन्नयन कोण दिया है साठ डिग्री, ये वाला, ये कितना दिया है साठ डिग्री, ये कोण दिया है उसने, उन्नयन कोण दिया है। ध्यान रखना इस चीज को, है ना। उन्नयन कोण क्या होता है, नीचे बनता है हमारा। एक ये हमने समानांतर रेखा खींच ली, आपकी सीधी रेखा, देखो तो ये हमारा क्या है उन्नयन कोण, ये रहा साठ डिग्री। अब अभी तक जितने भी हमने प्रश्न किए थे उसमें क्या था, शिखर के, यानी ये भवन है, भवन के ही किससे, शिखर से और पाद से, पाद मतलब नीचे यानी आधार से, ठीक है, आधार से दोनों कोण बन रहे थे। और कैसे बन रहे थे दोनों, अवनमन कोण बन रहे थे। बट यहाँ पे एक उन्नयन कोण दिया है और एक अवनमन कोण दिया है। देखो यही लॉजिक है और यही थोड़ा सा डिफरेंस किया है क्वेश्चन में। तो मतलब आपने ना ये बहुत ज्यादा लैंग्वेज भी हमेशा ध्यान से पढ़नी है और समझना है कि प्रश्न क्या दिया है, क्या पूछ रहा है, ठीक है। पूछने के लिए तो वो आपको सिंपल लगेगा, बट अगर आपने एंगल चेंज कर दिए या गलत लगा दिए, अवनमन कोण और उन्नयन कोण में भी कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। अब वो कह रहा है कि देखो जो टॉवर था, टॉवर के शिखर का, भवन के शिखर से, देख लो यहाँ पे, भवन के शिखर से एक केबल टॉवर के शिखर का उन्नयन कोण साठ डिग्री है। ये हो गया उन्नयन कोण, ये इसकी क्या हो गई क्षैतिज रेखा, ये दृष्टि रेखा हो गई। अब उसके पाद का, किसके, टॉवर के, टॉवर के पाद का मतलब यहाँ पे हो गया ये, इसके पाद का अवनमन कोण 45 डिग्री है, मतलब यहाँ पे किससे, भवन के शिखर से ही सेम। देखो ये चेंज हो गया ये प्रश्न, देखो ये वाला जो कोण है ये दिया है इसने इस बार, अभी तक हमने ऐसा नहीं पढ़ा था। हमने कैसा पढ़ा था, दोनों ही भवन के शिखर और पाद से, टॉवर के शिखर के अवनमन कोण क्रमशः इतने व इतने थे। अभी तक हमने ऐसा ही प्रश्न पढ़ा था, इसमें थोड़ा सा अलग कर दिया इसने, है ना, थोड़ा सा डिफरेंट कर दिया इसको बनाने के लिए। अब इसमें देखो ये दिया है उसने, ये वाला पैंतालीस डिग्री, ठीक है। जब ये पैंतालीस है तो हमारा यहाँ पैंतालीस हो जाएगा, ठीक है बेटा, समझ आ गया आपको।
यही थोड़ा सा डिफरेंट हो गया प्रश्न। अब डिफरेंट है बेशक, लेकिन सॉल्यूशन सेम होगा। सॉल्यूशन करेंगे उसी तरीके से जैसे अभी तक हम करते हुए आए हैं। सॉल्यूशन देखिए, सबसे पहले भवन, यानी भवन की ऊंचाई दी है सात मीटर, सात मीटर ये ऊंचा है, ठीक है। जब ये सात मीटर है तो यहाँ तक की ये डिस्टेंस सात मीटर हो गई, क्योंकि ये दोनों समानांतर रेखा है और भवन भी सीधा है और ये केबल टॉवर भी सीधा है, तो बिल्कुल ये आपके समान होंगी। तो अब यहाँ पे थोड़ा सा नामकरण कर लेते हैं। देखो बेटा ए, ठीक है, थोड़े से अलग कलर से कर लेते हैं ताकि दिखाई दे हमें, बी, सी, डी और ई, है ना। ये हमारे क्या हो गए, नामकरण कर लिया इनका, ये पॉइंट हो गए, नाम हो गए। अब देखो हमारा बी सी बराबर होगा डी ई के, ये अभी तक हम बहुत सारे प्रश्नों में करके आ चुके हैं। प्रश्न अनुसार A T Q according to question B C बराबर होगा बेटा किसके, डी ई के, है ना। और इसमें बी ई बराबर होगा किसके, डी सी के, ये भी बराबर होगा। तो देखो ये सात मीटर है तो ये भी हमारा सात मीटर हो गया। अब हमें ये अगर हम मान लें एक्स, तो ये भी हमारा एक्स होगा, होगा नहीं होगा, है ना। ये भी एक्स होगा, ये भी एक्स होगा, और इसकी पूरी हाइट को हम मान लेते हैं एच। क्या मान ले, एच मान लेते हैं। अगर ये पूरी हाइट टावर की मानी, माना टावर की पूरी ऊंचाई, माना टावर की ऊंचाई बराबर है एच, ठीक है, एच मान लेते हैं। तो हमारा ए बी, ए बी क्या होगा, ए बी होगा एच माइनस एक्स। तो हमारे यहाँ पे ए बी क्या होगा, ए बी होगा एच माइनस सेवन मीटर, ठीक है, यही होगा। तो देखो यहाँ तक अभी तक हमने ये सब लिख लिया प्रश्न के अनुसार जैसा प्रश्न में दिया गया था। अब हम सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। सॉल्यूशन स्टार्ट करने के लिए देखो बेटा त्रिभुज, समकोण त्रिभुज, ये सब लिख के आएंगे आप। समकोण त्रिभुज डीसीई में, डीसीई की बात करते हैं पहले, ठीक है। क्यों बात कर रहे हैं, देखो मैंने भी इतनी बार बताया, जब भी एक समकोण त्रिभुज हो जिसमें एक एंगल उसका, जो ये एंगल है 45 डिग्री हो, ये तो समकोण है 90 डिग्री है, तो ये एंगल अगर 45 है तो ये भी भुजा कितनी होगी आपकी, जो तुम्हारी लंब और आधार हमेशा बराबर होगा, सेम होगा। तो यहाँ पे आधार भी सात आ जाएगा। देखो कैसे, टेन पैंतालीस डिग्री बराबर लंब बटे आधार, और लंब क्या है यहाँ पे बेटा सात मीटर, आधार कितना है एक्स मीटर माना है हमने, ठीक है। तो एक्स बराबर देखो अभी यहाँ पे पहले तो इसकी वैल्यू रखो, टेन पैंतालीस की वैल्यू एक हो गई तो सेवन अपॉन एक्स हो गया, एक्स इधर जाएगा तो एक्स बराबर सेवन मीटर, तो एक्स का मान क्या निकल के आया सात मीटर, है ना बेटा।
क्या निकल के आया यहाँ पे x का मान? सात मीटर। तो ये भी सात होगा, ये भी सात होगा। अब देखो ये नीचे तो एक सात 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 हो गया, एक तो नीचे तो स्क्वायर बन गया, मतलब एक स्क्वायर बन गया नीचे, तो कोई बात नहीं। अभी हमने क्या निकालना है, हमें निकालनी है पूरी हाइट टावर की। अभी बात करते हैं ऊपर वाले त्रिभुज की। तो समकोण देखो यहाँ पे बनेगा समकोणी त्रिभुज, समकोण त्रिभुज ए बी ई में, ए बी ई में क्या होगा, टेन साठ डिग्री बराबर होगा आपका कितना, लंब, लंब मतलब A B, A B upon आधार, आधार मतलब बी ई, ठीक है। इसी को या ये लिख सकते हो या ये भी लिख सकते हो, है ना। तो टेन साठ का मान कितना होता है बेटा, अंडर रूट तीन होता है। ए बी का मान कितना है, हमने कितना निकाला, H minus seven upon B E का मान कितना निकल के आया है, सेवन, ठीक है, यही निकल के आया है। अब देखो सेवन को इधर ले जाओ तो सेवन अंडर रूट थ्री बराबर एच माइनस सेवन। अब सेवन को इधर ले आओगे आप, इधर ले आओ सेवन को, तो ये हो गया seven under root three plus seven बराबर एच। अब इसको सात को कॉमन ले लो यहाँ से, सेवन कॉमन लोगे तो एच बराबर हो गया सात कॉमन लिया under root three plus one, H बराबर हो गया under root three plus one. देखो यही आपकी हाइट आई है, ये क्या आ गई आपकी हाइट निकल के आ गई टावर की। तो टावर की ऊंचाई बराबर कितनी निकल आई, लिख दो यहाँ पे टावर की ऊंचाई बराबर कितनी आई, सात ब्रैकेट में अंडर रूट तीन प्लस वन। ये आपकी ऊंचाई आ गई टावर की, टोटल ऊंचाई, ठीक है। या तो देखो वहां पे आप कोई वेरिएबल रख के सिर्फ उसका मान निकाल लेते तो भी आपका आ जाता, फिर दोनों को जोड़ के तब भी ले आते। या फिर आपने ऐसे किया कि इसको हमने h माना तो ये क्या होगा, h माइनस सेवन, भाई पूरी हाइट h है तो h में से सात घटाएंगे तो ये आएगी, तो ए बी का मान क्या आया, h माइनस सेवन आया, तो ये h माइनस सेवन हमने यहाँ रख दिया ए बी का मान, ठीक है। और इसके हिसाब से h का मान हमने निकाल लिया, ऊंचाई निकल के आ गई टावर की। अब देखो यहाँ पे अंडर रूट तीन का मान रखने की जरूरत नहीं है, अगर रखना चाहते हो तो रख दो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर ये प्रश्न में दिया गया है कि अंडर रूट तीन का मान ये रखिए तो आप रख के आइए और फिर पूरा सॉल्व करके आइए। अगर ये प्रश्न में नहीं दिया है तो आप यहाँ तक छोड़ के आएंगे तो भी चलेगा, आपका आंसर गलत नहीं होगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगी, इस पे ही आपके पूरे नंबर मिलेंगे। अब बताइए ये प्रश्न आया था एग्जाम में छह नंबर के लिए, कितने, पूरे छह नंबर के लिए। अब बताओ ये छह नंबर लायक प्रश्न दिख रहा है आपको?
मुझे तो किसी भी एंगल से छः नंबर लायक प्रश्न नहीं दिख रहा, फिर भी आपको छः नंबर परोस दिए गए थाली में। तो अब आपने लेने हैं नहीं लेने ये आपको डिसाइड करना है। लेने हैं डेफिनेटली लेने हैं। क्यों? क्योंकि इतने अच्छे क्वेश्चन अगर आपको एग्जाम में दे दिए जाएंगे और एग्जाम में पूछे भी गए हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं आए हैं एग्जाम में क्वेश्चन, हमेशा पूछे जाते हैं और आए हैं, और ये तीन साल ये प्रश्न आया है एग्जाम में ऑलरेडी, तो आपको करके आना है। बस इसमें देखो एक लॉजिक अलग था थोड़ा सा, इसने एक ही क्वेश्चन में अवनमन और उन्नयन कोण दे दिया। अगर यहाँ पे ये आपने फिगर भी गलत कर दिया तो नंबर तो मिलेंगे पर कम मिलेंगे। क्यों? एग्जामिनर समझ जाएगा कि भाई इसने पढ़ा नहीं है ध्यान से प्रश्न को, ठीक है। तो ध्यान से बेटा प्रश्न पढ़ना है और उसके बाद ही उसको सॉल्व करना है, आंसर करना है।